अल्स पाउंडेशन के पाइलेट ध्यान दे जहाँ भी ट्रैफिक मिले वोटर बजाते हुए निकले जलवा है हमारा है अल्स बिंजीन पिशन जूटी बेर यह पिशन जाना अपसर रोजा अलो टेनिस करेट 21 के चाहने वालो कैसे हो आप लोग उमीद करते हो आप लोग बढ़िया हो प्रैक्टिस जल्दी खतम करके निकल जाता हो मैं मैच खिलने के लिए मैच जल्दी खतम करके मुझे जाना है आज एशिया के सबसे बड़े एर शो को देखने के लिए और अगर किसी को मालूम हो यह कौन सा ग्राउंड है तो ओप कमेंड में जरूर बताना मैच खतम होने के बाद मैं जाओंगा एर शो देखने आजे भाईये के साथ जो हंस पाउंडेशन के मेंबर हैं और वो एज़र डॉक्टर है अभी मतलब स्वेमा अफिस से निकाल रहा हूं है अल्स पाउंडेशन के पाईलेट ज्यान दे जहां भी ट्राफिक मिले वोटर बेजाते हुए निकले यहां पर काफी दूर से लोग आया हुए रहते हैं और अपनी गाड़िया लगा के अपनी जगे फिक्स कर लेते क्योंकि आज बहुत भी डूने वाली थी इसलिए कोई इस मौगे को छोड़ना नहीं चाहता था एयर शो की टाइमिंग है धाय बज़े से लेकिन यहां पर पब्लिक आना 11 बज़े से चालू कर देती है और 11 बज़े से अच्छी घासी भीड लगने लगती है आधे गंटे में काफी ज़्यादा पब्लिक आ जाती है और अभी भी शोई स्टार्ट होने के लिए काफी टाइम बचा है और पब्लिक अभी से इकठा होना स्टार्ट कर देती है कि एर सोई स्टार्ट होने के आज गंटे पहले का ये नजार है और आप इससे अंदाजा लगा सकते कि कितनी भीड़ हुई होगी जब सोई स्टार्ट होता है कि शोई स्टार्ट होने में अभी भी 15-20 मिनट का टाइम तो मैं लंज करके जल्दी से रेडी हो जाता हुँ देखने के लिए फाइनली काफी इंतजार करने के बाद जिसको हम लोग देखने के लिए इतनी दूर से आए हुए थे वह पहला एयरक्राफ्ट आ जाता है मूंके स और आप पबली का रियक्शन देख सकते है वह एयरक्राफ्ट को देखने के बाद आए हैं आइज बना रहे हैं थे अ कर दो अईखी अजए और गगर रख दूड़े लूटमा बारा भर का पार बाराए टॉट पारी को भी जादा यूटमा improve झाल गभा गट पस्पवार का बवारा लग्मार टॉटमार को वार का रारा गजए लगता है प्रूह करें लगार के लाओंट वड़ प्रूह करें लाओंट लाओंट स्वाओंट लाओंट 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 शो खतम होने के एक घंटे बाद भी हम लोगो काफी इंतिजार करना पड़ा बाहर निकलने के लिए शो खतम हो गया था साड़े चार बूंदे लेकिन हम लेपरोसी तक आते आते साथ बज गये था चालिश से पैतालिस मिनट लग गया हम लोग को इसी ट्रैफिक को क्लियर करने में और निकलने में बाहर अब जया हम लोग पहुचे सेविल लाइंस और हम लोग लगी थी काफी भूब तो हम लोग बाड़ी चोखा खाने के लिए फैमिली रेस्टोरेट में चले गए अगर अगर नहीं हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा कर दो